वक्फ बोर्ड कानून संशोधन को लेकर पूरे देश में राजनीति हो रही है। बजट सत्र में इस बिल को लेकर विपक्ष सत्ता पक्ष पर हमलावर है तो बिहार में भी एक अलग राजनीति देखने को मिल रही है। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं news4nation. वक्फ बोर्ड बिल कानून संशोधन को लेकर एक बार फिर से राजनीति गर्माती हुई नजर आ रही है। बिहार में खास करके जदयू की बात करें तो जदयू में तमाम मुस्लिम नेताओं ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से बातचीत की है, उनसे मुलाकात की है और इस कानून को लेकर कई बातें जो हैं वो सामने रखी है। लेकिन अब आपको बताते चलें कि इस कानून को लेकर एक और बड़ी अपडेट सामने आई है। दरअसल आपको ये बता दें कि वक्फ बोर्ड कानून संशोधन विधेयक के समर्थन में गुरुवार को लोकसभा में जदयू के नेता और केंद्रीय मंत्री ललन सिंह की जोरदार दलील के बाद जदयू ने इसको लेकर शुक्रवार को भी अपना रुख साफ किया है। जदयू नेता और बिहार सरकार के जल संसाधन मंत्री vijay choudhary ने वक्फ संशोधन विधेयक का समर्थन करते हुए केंद्र सरकार के इस फैसले का स्वागत किया है। चौधरी ने साफ तौर पर कहा है कि वक्फ बोर्ड संशोधन विधेयक कल सांसद विधेयक कल संसद में पेश किया गया और केंद्र सरकार ने अनुरोध किया है कि इसे संसदीय समिति को भेजा गया है। वक्फ बोर्ड संशोधन विधेयक को संयुक्त संसदीय समिति में भेजना उचित और सराहनीय कदम है। एक तरफ जहां vijay choudhary ने आगे कहा है कि विधेयक लाने की चर्चा के बाद मुसलमानों में चिंता थी और भ्रमक की स्थिति थी, बिल को संयुक्त संसदीय समिति में भेजकर सरकार का अच्छा कदम है। अब इस विधेयक पर गहराई से अध्ययन और संसदीय समीक्षा होगी। उम्मीद है कि अल्पसंख्यक समुदाय के लोग अब संयुक्त संसदीय समिति के फैसले से खुश होंगे और उनकी राय को सहमत देंगे। जदयू और नीतीश कुमार के नेतृत्व में हम मानते हैं कि अल्पसंख्यक मामले पर संवेदनशीलता से निर्णय लिया जाएगा। जाहिर तौर पर जदयू ने साफ संकेत दिया है कि संयुक्त संसदीय समिति के आने के बाद इस पर कोई विवाद नहीं रहेगा और बिल पास हो जाएगा। सूत्रों से जानकारी के अनुसार केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार ने वक्फ बोर्ड अमेंडमेंट बिल 2024 को ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी के पास भेजने का फैसला एनडीए के सहयोगियों के विचार विमर्श के कारण के बाद लिया है। बताया जा रहा है कि नीतीश कुमार लोजपा रामविलास के प्रमुख और केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान और टीडीपी के प्रमुख चंद्रबाबू नायडू की अहम भूमिका रही है। केंद्र सरकार इसे ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी में भेज दी है, लेकिन ऐसा इसीलिए किया गया है क्योंकि वक्फ बोर्ड कानून संशोधन को लेकर मुसलमानों के मन में कोई कंफ्यूजन ना रहे। विपक्षी भी इस बार किसी तरह की राजनीति करने में सफल रहे हैं, इस सब मामले को लेकर झूठ और नैरेटिव न बना पाए।
बताया जा रहा है कि इस मामले को लेकर एनडीए के अंदर सहमति बनी है। इसमें अहम भूमिका नीतीश कुमार की है। दरअसल नीतीश कुमार की छवि अल्पसंख्यकों को लेकर उदारवादी रही है। वो कभी भी सांप्रदायिक कही जाने वाली राजनीति को लेकर सवालों में नहीं आना चाहते हैं। यही कारण है कि एनडीए के साथ रहते हुए भी, भाजपा के साथ रहते हुए भी एक अलग छवि उनकी रही है। हाल ही में जब कुछ मुस्लिम नेताओं ने नीतीश कुमार से मुलाकात की तो उन्हें आश्वासन दिया गया है और इस पर वो जरूर सोचेंगे, ऐसा वो कहे हैं। हाँ, वक्फ बोर्ड कानून संशोधन पर JPC जो है उसे भेजी गई है, क्यों बनाई गई है, इसको लेकर नीतीश कुमार और कहीं ना कहीं चिराग पासवान और चंद्रबाबू नायडू के विचारों को आगे रखा गया है। दरअसल आपको बताते चले कि सूत्रों के हवाले से खबर निकलकर सामने आ रही है कि जब इस बिल को लेकर, इस कानून के संशोधन को लेकर संसद में आवाज उठाई गई तो उस वक्त नीतीश कुमार और चंद्रबाबू नायडू ने अपनी प्रतिक्रिया केंद्र सरकार के सामने रखी और केंद्र सरकार ने इन बातों को सुनने के बाद ये फैसला लिया है। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही।